दिन रात अपने मस्तिष्क को उच्च कोटि के विचारों से भरो, पॉजिटिविटी से भरो, उसके बाद जो फल प्राप्त होगा वो निश्चित ही अनोखा होगा। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। तो आज की ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस वर्ष 2022 के आखिरी तीन महीनों के कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये जो तीन महीने हैं ये क्या-क्या उपलब्धियां देकर जाने वाले हैं, क्या-क्या सफलता देकर जाने वाले हैं, इनमें क्या-क्या प्रभाव आपको अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में देखने को मिलेंगे और इनमें भी सबसे जो उत्तम या सबसे जो भाग्यशाली महीना है वो कौन सा होगा और किन-किन चीजों से आपको सावधानी होगी, साथ ही किन-किन समय, किस-किस समय कौन-कौन सा ग्रह आपको क्या देगा, ये सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दें और चैनल से जुड़ जाएं हमारे। तो हम बात करते हैं अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 2022 के बारे में। ये जो तीन महीने हैं ये वाकई में बड़े ही लाजवाब होने वाले हैं कुंभ राशि के लोगों के लिए और इनमें से जो दो महीने होंगे वो बहुत ही एक मिसाल आपके लिए लेकर आए हैं। इस वर्ष के ये अंतिम तीन महीने में है, उसके बाद वर्ष खत्म हो जाएगा। लेकिन जो वर्ष का आखिरी समय होता है, हमेशा मन में ये रहता है कि इस वर्ष के खत्म होते होते आखिर मैं इतना तो प्राप्त कर सकूं या कुछ तो मैं लाभ प्राप्त कर सकूं या ग्रहों का ऐसा संयोग बन जाए। तो वैसा ही कुछ होने वाला है। पहले हम अक्टूबर की बात करेंगे कि अक्टूबर के महीने में क्या खास होगा। तो अक्टूबर का महीना अपने आप में एक शानदार महीना कहा जा सकता है कुंभ राशि के लोगों के लिए। हर तरीके से सकारात्मक महीना ये आपके लिए कहा जा सकता है। इसकी वजह है चार ग्रह, यानी एक राशि में तो चार ग्रह एक साथ हैं और एक है मंगल। मंगल इस महीने में आपके लिए जबरदस्त लाभ देने वाला साबित होगा। ये इन तीन महीनों में ये अकेला एक ऐसा महीना है जिसमें मंगल आपको भर भर के लाभ देगा, क्योंकि मंगल आपके कर्म भाव के स्वामी हैं और कर्म भाव के स्वामी होकर ये अपने ही भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, जिसकी वजह से आपको बहुत अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे और वो भी आपके करियर के क्षेत्र में। इसके अलावा इस महीने में, अक्टूबर के महीने में सूर्य और बुध की युति भी होगी जो आपके अष्टम भाव में होगी। साथ में यहाँ तुला राशि तुला राशि में ये सूर्य और बुध की युति होगी, साथ में शुक्र भी होंगे और तुला राशि में पहले से केतु भी बैठे हुए हैं। तो इस महीने में ऐसा होगा कि एक ही राशि में चार पांच ग्रह स्थित हो जाएंगे, जिसकी वजह से उनका जो फल है वो कई तरह से आपके कामकाजी जीवन के लिए भी, आपके व्यापार के लिए भी और आपके निजी जीवन के लिए भी बड़ा फायदेमंद रहेगा, यानी कि आपके कुटुंब के लिए भी। गुरु जो है वो आपके द्वितीय भाव में बैठे हुए हैं और इस महीने में आपके कुटुंब भाव में गुरु का स्थित होना आपके बहुत अच्छे पारिवारिक जीवन को सुखद करने की उम्मीद दे रहा है।
यानी ये ऐसा महीना है जब आपको हर एक ग्रह का पॉजिटिव ही प्रभाव देखने को मिलेगा, आर्थिक लाभ भी होगा, प्रेम जीवन के मामले में भी बहुत उत्तम रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि बुध और सूर्य की युति बुधादित्य योग का निर्माण करेगी, जिसकी वजह से प्रेम जीवन भी आपका बड़ा सुखद रहेगा। अब देखिए अक्टूबर का महीना इस 2022 का शानदार महीना कहा जा सकता है, जो आपको वर्ष के अंत होने से पहले पहले ही ढेरों खुशियां दे देगा। दसम भाव, कर्म भाव का स्वामी मंगल चौथे में विराजमान है और कर्म दृष्टि को देखेगा, उसकी वजह से करियर के क्षेत्र में नए आकर्षक अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं। जमीन संपत्ति से जुड़ा कोई भी आपका काम था वो आपको जबरदस्त लाभ देगा। शेयर मार्केट से जुड़े हैं, फाइनेंस के क्षेत्र से जुड़े हैं, तो ये अवधि आपको बहुत अच्छे परिणाम देगी, जबरदस्त धन लाभ कराएगी। इस महीने में भाग्य आपका एकदम प्रबल हो रहेगा। थोड़ी सी मेहनत, आपकी थोड़ी सी मेहनत भी आपको जरूरत से ज्यादा लाभ देने वाली होगी, इसलिए मेहनत से तो बिल्कुल पीछे नहीं हटना है। और इस महीने जो बुधादित्य योग का निर्माण होगा सूर्य और बुध का, वो आपके लिए विदेश यात्रा का लाभ कराएगा। तो कुंभ राशि के जातकों के लिए विदेश से भी लाभ है, आप व्यवसाय करते हैं तो उससे भी लाभ है, आयात निर्यात का काम करते हैं तो उससे तो कई गुना लाभ की उम्मीदें बनी हुई हैं। नौकरी पेशा लोगों को पदोन्नति के भी योग हैं। कार्य क्षेत्र यानी किसी भी काम से आप जुड़े हैं, कर्म भाव पर कर्म के स्वामी की दृष्टि डालने का मतलब है आप किसी भी काम से जुड़े हैं, वहां आपके लिए हर तरफ से दरवाजे खुले होंगे, धन आएगा, धन की स्थिति मजबूत होगी, बैंक बैलेंस भी बढ़ेगा। और बाकी मामलों में भी आपकी आर्थिक स्थिति तो मजबूत होगी ही होगी, अप्रत्याशित लाभ आपको मिल सकता है। अगर ग्रहों की स्थिति कुंडली में जन्म के समय और भी अधिक शुभ है तो ये महीना आपको एक यादगार महीने के रूप में साबित होने वाला है। बाकी निजी जीवन में भी प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन, हर एक चीज में आपके लिए सुखद सकारात्मक महीना रहेगा, हर दृष्टिकोण से आप देखें तो। यानी ये महीना आप कह सकते हैं किसी तरह की कोई टेंशन नहीं, कोई दुख नहीं। उसके बाद हम आ जाते हैं नवंबर के महीने में। तो देखिए सूर्य जो है वो 17 अक्टूबर को तुला राशि में जाएंगे और 17 नवंबर तक तुला राशि में रहेंगे, यानी आधा जो महीना होगा वहां आपके भाग्य भाव में ही सूर्य मौजूद होंगे, आपके भाग्य भाव में केतु भी वहां मौजूद होंगे और कुछ समय तक शुक्र भी वहां मौजूद होंगे। तो 17 अक्टूबर तक का समय बेहद अच्छा है। और इन दिनों में देखिए एक और बड़ी चीज थी कि जो आपकी राशि के स्वामी हैं शनिदेव, वो भी अक्टूबर के महीने में वक्री से मार्गी हो जाएंगे, जो आपके लिए एक प्लस पॉइंट होगा। नवंबर के महीने में 24 नवंबर को गुरु बृहस्पति आपके आर्थिक स्थिति के स्वामी, आपके धन के स्वामी द्वितीय भाव में विराजमान है वक्री स्थिति में, लेकिन 24 नवंबर को वो भी मार्गी हो जाएंगे। ये इस महीने के लिए एक पॉजिटिव साइन आपके लिए है।
यानी आधा महीना आपके लिए सूर्य का प्रभाव भाग्य भाव में आपके धन को बढ़ाने का कार्य करेगा। जैसे ही सूर्य राशि बदलेंगे और आएंगे आपकी वृश्चिक राशि में, तो क्या होगा कि गुरु जो है वो मार्गी हो जाएंगे और गुरु का मार्गी होना कुंभ राशि के लोगों के लिए बेहद अच्छा है, क्योंकि वो आपके धन के स्वामी हैं, वो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करते हैं। तो वहां मार्गी होना आपकी आर्थिक स्थिति को और अधिक अनुकूल बनाएगा। ये जो दो महीने हैं ये ऐसे महीने होंगे जब आप खूब खुलकर जिएंगे, आप अच्छे से अच्छा धन प्राप्त कर पाएंगे, आप अपनी हर एक इच्छा को पूरा करना चाहेंगे। धन प्राप्त करना और संचित करना, यानी कि आप धन को संचित कर सकते हैं, अपनी बैंक बैलेंस को बढ़ा सकते हैं। इन दोनों ही महीनों को आपके लिए जबरदस्त महीना बिल्कुल कहा जा सकता है। इन दोनों महीनों में ग्रहों की स्थितियां आपको एक अलग ही जोन में लेकर जाएंगी। आपके कामकाज में आपके जो इंटरेस्ट है उसको भी बढ़ाएंगे। प्रेम जीवन के लिए भी ये समय बहुत उत्तम है। प्रेम जीवन भी अच्छा रहेगा। आप चाहें तो इस दौरान आपके प्रेम विवाह के लिए भी बातें कर सकते हैं, तो वहां वो भी आपके लिए स्थितियां मजबूत होती हुई दिखाई देंगी। आपका जीवन साथी, दाम्पत्य जीवन की मैं बात कर रही हूँ, आपके जीवन साथी अगर वर्किंग है, किसी तरह काम काज करते हैं किसी भी तरह का, तो उनके लिए भी ये जो समय होगा आपके जीवन साथी के लिए भी धन प्राप्ति का योग है, क्योंकि आपको जीवन साथी से भी लाभ मिलने के योग यहाँ बने हुए हैं। दोनों ही सूरतों में धन की स्थितियां प्रबल होने वाली हैं। उत्सव जैसा माहौल आपके लिए इस डेढ़ महीने या दो महीने कह सकते हैं, दो महीने में उत्सव जैसा माहौल रहेगा। मकान का भी आपको योग बना हुआ है, मकान संपत्ति इनसे इनके द्वारा भी आपको लाभ मिलने के योग बने हुए हैं। भाग्य भाव में आपके सूर्य का आना भाग्य को बहुत प्रबल करेगा, स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। अब अगर हम दिसंबर माह की यानी कि वर्ष का अंतिम महीना इसकी बात करें तो यहाँ जो सूर्य आएंगे वो आ जाएंगे धनु राशि में, आपके ग्यारहवें भाव में। धनु राशि में आपके ग्यारहवें भाव में सूर्य का आना अच्छा रहेगा, लेकिन नवंबर और अक्टूबर ये दो महीने सबसे उत्तम है। दिसंबर के महीने में प्रेम संबंधी कुछ दिक्कतें हो सकती हैं और व्यापारियों के लिए भी ये महीना काफी बिजी रहने वाला है, थकान देने वाला ये महीना रहेगा। लाभ तो मिलेगा लेकिन आपको मेहनत भी ज्यादा करनी पड़ेगी, आपको आ, काम का प्रेशर भी आपके ऊपर बहुत अधिक रहेगा। तो ये हम सामान्य जरूर कह सकते हैं, मिला जुला महीना कह सकते हैं, लेकिन ये दो दो महीने होंगे ये ऐसे होंगे कि आप इस दो महीने के दौरान ही इस वर्ष की सबसे अधिक धनराशि को जोड़ पाएंगे। तो इतना उत्तम ये लास्ट के तीन महीने होने वाले हैं। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।